अचानक एलिस की नजर, रोट साइड में बने अंटीक चीजों की एक शॉप फर पड़ती है, जिसे एक बूरी औरत चला रहे थी, एलिस उस बूरी औरत को जमीन से एक गोल्डन टीपॉट उठा कर शॉप के अंदर ले जाती हुई देखती है, उस गोल्डन टीपॉट से बार कर शॉप से बाहर भाग जाती है, फिर तुरंती अपनी कार में बैट कर, जॉप को तेजी से कार चुलाने को कहती है, अपनी वाइफ को पहली बार कुछ चुरातोगा देखकर, जॉप को हैरानी होती है, और एलिस कहती है कि ये टीपॉट इतना प्यारा है, कि वो खु दॉलर्स दिखाई देते हैं, उसे लगता है कि उसके जलने और डॉलर्स के मिलने में कोई कनेक्शन जरूर है, और इस बात को आस्माने के लिए वो इस बार जान बूज कर अपना फोर हैट चला लेती है, और टीपॉट फिर से हिलने लगता है, और इस बार उसे 700 टॉलर्स मिलते हैं, इस बात को कन्फरूं करने के लिए अब की बार वो अपने पैर से चेर को जोर से किक करती है, जिससे उसके पैर में चोट लग जाती है, और टीपॉट में और भी ज्यादा पैसे आ जाते है, उदर ऑफिस में जॉन को जॉब से निकाल दिया जाता है, जॉन घर जाती है कि हर बार उन्हें जब भी कोई चोट लगेगी, तो टीपॉट से पैसे निकलेंगे, जॉन बहुत बुरे दौर से गुजर रहा था, इसलिए उसे एलिस की बातों पर यकीन नहीं होता है, फिर उसे विश्वास दिलाने के लिए और टीपॉट पागलों की तरह सोर जाता है, जान को एडील पसंद नहीं आती और वो टीपॉट को वापस लिकर अपने खार आजाता है, इस बीच एक अधेर उम्र का एशिन आदमी उस शो को देखता है, और उसे वो टीपॉट बहुत पसंद आता है, वो अपने घर की दिवार पर लटके हुए मैप में जान और इस वजह से उनका मूट भी बहुत अच्छा रहने लगता है, एक दिन एलिस की माँ और बहन लंच पर उनके घर आती है, तो ये सारे चेंजिस देखकर वो बिलकुल हैरान हो जाती है, कि जान की सीलस्मन की मामुली सी नौकरी में वो लोग इतनी अच्छी सिंदगी कैस पेश कर कमाए है, एलिस को लगता है कि वो ने बेवकूफ बनाने में कामयाब हो गई है, और जल्दी से वो सारे पैसे जान को दे देती है, जो उन लोगों ने टीपॉट से कमाए थे, जान उन पैसों को गुंडों के हवाले कर देता है, और वो लोग पैसे लेकर चले चात थी कि जान उस पेश को देखे, इसलिए उसकी नजर बचा कर वो उस पेश को फार देती है, कुछ सालों तक उनकी जिंदगी आश में कुसरती है, वो दोनों नई कार खरीदते है, पासी एक पॉश एरिया में एक नया घर भी बनवाते है, महंगे महंगे कपलों से लेकर शा जान उस आदमी को घर पर बठा कर उसकी बात को अची तरह सुनना और समझना चाता है, पर एलिस कहती है कि अगर उन लोगों ने उस आदमी को टीपॉट के बारे में बताया तो टीपॉट के साथ साथ वो सारी चीजे भी खो देंगे जो उन्हें टीपॉट से मिली थी, ली टीपॉट वापस शीने की कोशिश करता है, पर टीपॉट उचल कर बीच रास्ते में किर जाता है, अरनी उसके उपर अपनी गारी चला के चला चाता है, पर टीपॉट को ज़रा सावी स्क्रैश नहीं आता, ये देखकर एलिस को राहत मिलती है, पर उन्हें थोड़ा अजी टीपॉट उन्हें बढ़ा देगा, वो बताता है कि बरसो पहले आखरी बार एक नाजी कैम्प में उस टीपॉट को देखा गया था, ये सब सुनकर जान टीपॉट को ली को देते ना चाता है, पर एक बाफिर से एलिस जान को इस टीपॉट को ले लिंके हवाले करने से मना और निकल कर उनके सामने आते हैं, और उनके आने की वज़ा पूछते हैं, तो वो दोनों चोर कहते हैं कि वो यहाँ पे टीपॉट चुराने नहीं आए, क्योंकि उन्हें पता है कि उस टीपॉट को अपने पास रखने से बहुत तकलीफ उठानी पड़ती है, क्योंकि ये रहता है, उसे पूरी तरह से कंट्रोल में कर लेता है, और इंसान लालच में पागल हो जाता है, ये सब कुछ उन दोनों ने अपनी ग्रैंड मदर के साथ होते हुए देखा था, इसलिए उन्होंने जान बूच कर उस टीपॉट को जान और एलिस के पास रहने दिया था, त पार कमाली के एक आदमी की तरफ इशारा करता है, जॉन उस बदमाश से लड़ने लगता है, क्योंकि उसे उमीद थी कि इसके बैग में रखावा टीपॉट, उसे अच्छे पैसे देखा, इस लड़ाई में जॉन घायल हो जाता है, और ली फिर से उसके पास आता है, और कह एक दिन कार ड्राइफ करते हुए, अपनी बगल वाली सीट पर बैठे जॉन से कहती है, कि पूरी दुनिया दर्थ से भरी हुई है, वो चाहे तो हर जगा से टीपॉट के जरिया पैसे कमा सकते हैं, वो अपनी बातों में खोई हुई थी, कि तभी सामने से आते हुए, एक गरीब को देखकर उस पर गाड़ी चड़ा देने की नियस से अकसलेटर दबाते थी है, पर जॉन फूर्ती से स्टेरिंग वील को घुमा कर उस गरीब को अपनी वाइफ के हातों मरने से बचा लेता है, इसके बाद एलिस और जॉन आपस में जगरने लगते हैं, एलिस उसे पहले तो जॉन ऐसा नहीं करना चाता था, पर एलिस के जित करने पर वो पास्ट की घटना बताता है, जब उसने एक पराई औरत को किस किया था, इस बास से एलिस दुखी हो जाती है, पर इस बार भी टीपाट ठेर सारे पैसे देता है, उस दिन से उनका ये रोज का नियम को हर्ट करने लगते हैं, वो लोग दूसरों के डाक सीक्रेट सुनके करीबी दोस्तों और रिष्टिदारों को बताकर उन्हें एमोशनली हर्ट करते थे हैं, और उसके बदले में उन्हें टीपाट से मोटी कमाई हो जाती थी, पैसे कमाने के लालच में एलिस इस हद तक च हैं, और उसने अपनी बेहन का घर बचा लिया, बहुत अच्छा काम किया, तब ऐलिस कहती है कि वन मिलियन टॉलर के टार्गेट को पाने के लिए अब उन्हें आकरी बड़ा दाओ खेलना होगा, उसके बाद रुप जाएंगे, पर जोनों मिलकर एक गहरी कपरक होते हैं, जॉन का मन बदल चाहता है, और वो फैसला करता है कि वो अब यह सब नहीं करेगा, और एलिस से पूछता है कि वो जॉन आटीपॉट में से किसे चुने की, पर एलिस कोई भी जवाब नहीं देती है, और निराश होकर जॉन ली के पास जाता है, और उससे हलप पानकता है, ली कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, जॉन उससे रिक्विस्ट करता है कि वो उस टीपॉर्ट को चुरा ले, पर ली कहता है कि इस तरह कोई फायदा नहीं होगा, उन्हें उस टीपॉर्ट को अपनी मर्जी से ली के हाथ में देना पड़े का, उस रात नहाने के बाद जब अपने बैट रूम में जाती है तो देखती है कि जॉन सेकंड फ्लोर के विंडो के किनारे बैठा हुआ है वो उससे कहता है कि उसके चले जाने के बाद वो उस टीपॉट को वापस करते है एलिस उसे कूदने से मना करती है पर जॉन कूद जाता है एलिस को अपने हस्बंड के फिकर होती है और वो दौट कर नीचे आती है जिल्द ही जिल्द ही जॉन होश में आता है और एलिस से पूछता है कि वो टीपॉट ली को सौपने के लिए तैयार है तो वो हां करते थी है क्योंकि उसे सबक अप मिल चुका था अगले दिन ली को टीपॉट सौपने का फैसला करके वो दोनों सो जाते हैं पर उस राज जब एलिस और जॉन अपने रूम में सो रहे होते हैं उन्हें नीचे से कुछ आवास सुनाई देती है जॉन चेक करने के लिए नीचे जाता है तो देखता है कि उनका पुराना लेंडलॉड अर्नी उस टीपॉट को चुरा कर अपने साथ ले गया था एलिस को याद आता है कि जब वो दुनों चोर उनके घर पैसे चुराने आये थे तब उन्होंने उस टीपॉट को टच किया था और इसी वज़े से वो टीपॉट से अट्रेक्ट होकर उसे चुराने आये थे दोस्तों अमीद करते हैं कि इस मुवी के हिंदी एक्स्प्रेनेशन वीडियो आपका अच्छे लगे होके लाइक और आये थे